ओम शांति। उन्नीस चार बीस अव्यक्त बाप दादा रिवाइज है तीस बारह पिचासी। विशाल बुद्धि की निशानी। विशाल बुद्धि की निशानी। आज सर्वस्नेही सहयोगी सहयोगी बच्चों से स्नेह के सागर सर्व खजानों के विधाता वरदाता बाप रूहानी मिलन मनाने आए हैं। यह रूहानी स्नेह का मिलन अर्थात रूहों का मिलन विचित्र मिलन है। आज सर्वस्नेही सहयोगी सहयोगी बच्चों से स्नेह के सागर सर्व खजानों के विधाता वरदाता बाप रूहानी मिलन मनाने आए। ये रूहानी स्नेह का मिलन अर्थात रूहों का मिलन विचित्र मिलन है। सारे कल्प में ऐसा रूहानी मेला हो नहीं सकता। इस संगम को ही इस रूहानी मिलन का वरदान मिला हुआ है। इस वरदानी समय पर वरदाता बाप द्वारा वरदानी बच्चे इस अविनाशी वरदान को प्राप्त करते हैं। बाप का भी विधाता, बाप का भी विधाता और वरदाता का अविनाशी पाठ इसी समय चलता है। वरदान लेने और देने का पाठ इसी समय चलता। ऐसे समय पर वरदानों के अधिकारी आत्माएं अपना सदाकाल का अधिकार प्राप्त कर रही हो, ऐसे रूहानी मेले को देखकर बाप दादा भी हर्षित होते हैं। बाप दादा देख रहे हैं कि ऐसी श्रेष्ठ प्राप्ति करने वाले कैसे भोले साधारण आत्माएं विश्व के आगे निमित्त बनी हैं, क्योंकि सभी लोग राजविद्या, साइंस की विद्या, अल्पकाल के राज्य अधिकार व धर्म नेता का अधिकार, इसको ही आज की दुनिया में विशेष आत्माएं मानते हैं। लेकिन बाप दादा कौन सी विशेषता देखते हैं? सबसे पहले अपने आप को और बाप को जानने की विशेषता जो आप ब्राह्मण बच्चों में है वह किसी भी नामी ग्रामी आत्मा में नहीं है।
इसीलिए भोले साधारण होते हुए वरदाता से वरदान ले जन्म जन्म के लिए विशेष पूज्य आत्माएं बन जाते हैं। हाँ, स्वयं को जानने की, बाप को जानने की विशेषता संसार में किसी में भी नहीं है। इसीलिए बाप दादा हम बच्चों को विशेष नज़र से देखते। ऐसा रूहानी नशा अनुभव करते हो, ना उम्मीद ना उम्मीद आत्माओं को उम्मीदवार बनाना, यही बाप की विशेषता है। बाप दादा वतन में भी बच्चों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। अगर किसी भी अनजान आत्मा को कहो कि सारी सभा विश्व के राज्याधिकारी आत्माओं की है तो मानेंगे? आश्चर्यवत हो जाएंगे। हाँ, किसी को भी ये कहो कि ये विश्व राज्य अधिकारियों की सभा है तो कोई मानेंगे? आश्चर्यवत हो जाएंगे। लेकिन बाप दादा जानते हैं कि बाप को दिल के स्नेह, दिल की श्रेष्ठ भावना वाली आत्माएं प्रिय है। दिल का स्नेह ही श्रेष्ठ प्राप्ति कराने का मूल आधार है। दिल का स्नेह दूर दूर से मधुबन निवासी बनाता है। दिलाराम बाप को पसंद ही दिल का स्नेह है, इसलिए जो भी हो जैसे हो लेकिन परमात्मा को पसंद हो, इसीलिए अपना बना लिया। हाँ, बाबा बाप दादा को भी दिल का स्नेह पसंद है, जो हो जैसे हो परमात्मा को पसंद हो, इसीलिए बाप दादा ने अपना बना लिया। दुनिया वाले अभी इंतज़ार ही कर रहे हैं, बाप आएगा उस समय ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन आप सबके मुख से दिल से क्या निकलता है? पा लिया, आप संपन्न बन गए और वह बुद्धिवान अब तक परखने में समय समाप्त कर रहे हैं, इसीलिए कहा गया भोलानाथ बाप है। पहचानने की विशेषता ने विशेष आत्मा बना लिया। भक्त लोग भगवान को ढूंढ रहे हैं, वो अपना समय वेस्ट कर रहे हैं और आप बच्चों ने बाप को पा लिया। बाप आएगा उस समय ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन आप सबके मुख से दिल से क्या निकलता है? पा लिया। आप संपन्न बन गए और वह बुद्धिवान अब तक परखने में समय समाप्त कर रहे, इसीलिए कहा गया भोलानाथ बाप है। पहचानने की विशेषता ने विशेष आत्मा बना लिया। पहचान लिया, पा लिया, अब आगे क्या करना है? हाँ, बाप को पहचान लिया, बाप को पा लिया, अब आगे क्या करना है?
सर्व आत्माओं पर रहम आता है। है तो सभी आत्माएं एक ही बेहद का परिवार। अपने परिवार की कोई भी आत्मा वरदान से वंचित न रह जाए, ऐसा उमंग उत्साह दिल में रहता है ना। है तो अपना ही परिवार, कोई भी आत्मा अपने बाप के परिचय से वंचित न रह जाए, ऐसा उमंग दिल में रहता है ना। वह अपने प्राप्ति में ही बिजी हो गए हो, बेहद की स्टेज पर स्थित हो, बेहद के आत्माओं की सेवा का श्रेष्ठ संकल्प ही सफलता का सहज साधन है। बेहद सेवा के निमित्त हो, बेहद की स्टेज पर पाठ बजा रहे हो, तो बेहद की आत्माओं की सेवा का श्रेष्ठ संकल्प ही सफलता का साधन है। अभी सेवा की गोल्डन जुबली मना रहे हो ना, उसके लिए प्रोग-, विशाल प्रोग्राम बनाए हैं। जितना विशाल प्रोग्राम बनाया उतना ही विशाल दिल, विशाल उमंग और विशाल रूप की तैयारी की है। या यही सोचते हो भाषण करने को मिलेगा तो कर लेंगे, निमंत्रण बांटने को मिलेगा तो बांट लेंगे, यही तैयारियां की है, इसको ही विशाल तैयारियां कहा जाता है। जो ड्यूटी मिली वह पूरी कर लेना, इसको ही विशाल उमंग नहीं कहा जाता। ड्यूटी बजाना ये आज्ञाकारी बनने की निशानी तो है, लेकिन बेहद की विशाल बुद्धि, विशाल उमंग, उत्साह सिर्फ इसको ही नहीं कहा जाता। जो सेवा मिलेगी वो कर लेंगे, पर्चे बांट लेंगे, निमंत्रण मिला तो निमंत्रण पत्र बांट लेंगे। बाप दादा ने कहा इसको आज्ञाकारी कहेंगे, विशाल दिल वाली बुद्धि वाली सेवा नहीं कहेंगे। विशालता की निशानी यह है, हर समय अपनी मिली हुई ड्यूटी में सेवा में नवीनता लाना, चाहे भोजन खिलाने की चाहे भाषण करने की ड्यूटी हो, लेकिन हर सेवा में हर समय नवीनता भरना, इसको कहा जाता है विशालता। किसे कहेंगे विशालता? विशालता की निशानी है हर समय अपनी मिली हुई ड्यूटी में नवीनता लाना, चाहे भोजन खिलाने की चाहे भाषण करने की ड्यूटी हो, लेकिन हर समय सेवा में हर समय नवीनता बढ़ना, इसको कहा जाता है विशालता। जो एक वर्ष पहले किया उसमें कोई न कोई रूहानियत की एडिशन ज़रूर हो, ऐसा उमंग उत्साह दिल में आता है। वह सोचते हो जैसा चलता है वैसे ही होगा। हर समय विधि और वृद्धि बदलती रहती है। जैसे समय समीप आ रहा है वैसे हर आत्मा को बाप की परिवार की समीपता का विशेष अनुभव कराओ। जैसे समय समीप आ रहा है वैसे हर आत्मा को बाप की परिवार की विशेष अनुभूति कराओ। मनन करो कि क्या नवीनता लानी है, मनन करो कि क्या नवीनता लानी है। अभी कॉन्फ्रेंस का विशेष कार्य कर रहे, विशाल कार्य कर रहे हो ना, सभी कर रहे हो या जो बड़े हैं वही कर रहे हैं, सभी का कार्य है ना। हर एक को सोचना है मुझे नवीनता के लिए सेवा में आगे बढ़ना है। चाहे आगे निमित्त थोड़ों को ही बनाना होता है। जैसे भाषण करेंगे तो थोड़े, इतनी सारी सभा भाषण करेगी क्या? हर एक की अपनी अपनी ड्यूटी बांट करके ही कार्य संपन्न होता है, लेकिन सभी को निमित्त बनना है। किस बात में? भाषण तो एक ही करेगा ना, सभी सारी सभा भाषण तो नहीं करेगी, लेकिन सभी को निमित्त निमित्त बनना है। किस बात में? चारों ओर जहाँ भी हो, जिस भी ड्यूटी के निमित्त हो, लेकिन जिस समय कोई विशाल कार्य जहाँ भी होता है उस समय दूर बैठे भी उतने समय तक सदा हरेक के मन में विश्व कल्याण की श्रेष्ठ भावना और कामना ज़रूर होनी चाहिए। जहाँ भी कोई विशाल कार्य होता है तो दूर बैठे भी सभी के मन में श्रेष्ठ कल्याण की श्रेष्ठ भावना और कामना ज़रूर होनी चाहिए। जैसे आजकल के वीआईपी अगर स्वयं नहीं पहुंच सकते तो शुभकामनाएं भेजते हैं ना। कोई विशेष प्रोग्राम में नहीं पहुंच सकते तो ग्रीटिंग्स भेजते हैं। तो आप उन्हों से कम हो क्या? आप सभी विशेष आत्माओं की शुभ भावना शुभ कामना उस कार्य को अवश्य सफल बनाएगी। कहीं पर भी कोई श्रेष्ठ कार्य होता है, विश्व कल्याण का बाबा का कार्य होता है, तो एक जगह बैठकर ही शुभ भावना शुभ कामना देनी होती है ताकि कार्य सफल हो जाए।
यह विशेष दिन विशेष कंगन बांधना चाहिए और किसी भी हद की बातों में संकल्प शक्ति, समय की शक्ति व्यर्थ न गवाए। हर संकल्प से हर समय विशाल सेवा के निमित्त बन मनसा शक्ति से भी सहयोगी बनना है। क्या करना है? ये विशेष दिन विशेष कंगन बांधना चाहिए और किसी भी हद की बातों में संकल्प शक्ति, समय की शक्ति व्यर्थ न गवाए। हर संकल्प में हर समय विशाल सेवा के निमित्त बन मनसा शक्ति से भी सहयोगी बनना है। ऐसे नहीं कि आबू में कॉन्फ्रेंस हो रही है, हम तो फलाने देश में बैठे हैं, नहीं, आप सभी विशाल कार्य में सहयोगी हो। वातावरण वायुमंडल बनाओ। जब साइंस की शक्ति से एक देश से दूसरे देश तक रॉकेट भेज सकते हैं, तो क्या साइलेंस की शक्ति से आप शुभ भावना, कल्याण की भावना द्वारा यहाँ आबू में मनसा द्वारा सहयोगी नहीं बन सकते? हाँ, जैसे साइंस वाले एक देश से दूसरे देश में रॉकेट भेज सकते हैं, तो क्या आप अपनी शुभ भावना, शुभ कामना माउंट आबू तक नहीं भेज सकते? कोई साकार में वाणी से, कर्म से निमित्त बनेंगे और कोई मनसा सेवा में निमित्त बनेंगे। कोई मधुबन पहुंचकर भाषण करेंगे, कोई कर्मना सेवा करेंगे और कोई अपने स्थान पर बैठकर ही मनसा सेवा के निमित्त बनेंगे। लेकिन जितना दिन प्रोग्राम चलता है, चाहे पाँच दिन चाहे छः दिन चलता, इतना ही समय हर ब्राह्मण आत्मा को सेवा का कंगन बंधा हुआ कि मुझ आत्मा को निमित्त बनकर सफलता को लाना है। जितने भी दिन प्रोग्राम चले, हर ब्राह्मण आत्मा को सेवा का कंगन बंधा हुआ हो कि मुझ आत्मा को निमित्त बनकर सफलता लाना है। हर एक अपने को जिम्मेवार समझे। इसका भाव यह नहीं समझना कि सभी जिम्मेवार हैं तो भाषण का चांस मिलना चाहिए या विशेष कोई ड्यूटी मिले तब जिम्मेवार है, इसको जिम्मेवारी नहीं कहते। जहाँ भी हो, जो भी ड्यूटी मिले, चाहे दूर बैठने की चाहे स्टेज पर आने की, मुझे सहयोगी बनना ही है। कौन सी जिम्मेवारी निभानी है? चाहे भाषण करने की ड्यूटी मिले, चाहे कोई भी ड्यूटी मिले, पर यही समझना है कि मुझे सहयोगी बनना है।
इसको कहा जाता सारे विश्व में सेवा की रूहानियत की लहर फैलाना। खुशी की उमंग उत्साह की लहर फैल जाए, ऐसे सहयोगी हो। कैसे सहयोगी? रूहानियत की लहर फैलाना, कार्यक्रम के प्रति शुभ भावना शुभ कामना भेजना, खुशी और उमंग की लहर फैल फैलाना, ऐसे सहयोगी हो। इस कॉन्फ्रेंस में नवीनता दिखाएंगे ना। गोल्डन जुबली है तो चारों ओर गोल्डन एज आने वाली है, इस खुशी की लहर फैल जाए। गोल्डन जुबली है तो चारों ओर खुशी की लहर फैले कि गोल्डन दुनिया आने वाली है। यह है गोल्डन जुबली की गोल्डन सेवा, यही लक्ष्य रखो। स्वयं भी हर कार्य में मोल्ड होने वाले रियल गोल्ड बन गोल्डन जुबली मनानी है। समझा क्या करना है? गोल्डन जुबली की गोल्डन सेवा का यही लक्ष्य रखो कि उमंग फैलाना है, खुशी की लहर फैलाना है। स्वयं भी हर कार्य में मोल्ड होने वाले रियल गोल्ड बन जाओ। गोल्ड बन गोल्डन जुबली मनानी है, समझा? जो अब तक नहीं किया वह करके दिखाना है। ऐसी आत्माओं को निमित्त बनाओ जो एक अनेक आत्माओं की सेवा के निमित्त बन जाए। हाँ, ऐसी आत्मा की सेवा करो जो अनेक आत्माओं की सेवा के निमित्त बन जाए। चारों ओर सेवा चलती रहती है ना। अपने अपने स्थान पर भी ऐसी आत्माओं का कार्य तो चलाते रहते हो। इसलिए अभी से गोल्डन जुबली की स्व सेवा की और स्व के साथ अन्य विशेष आत्माओं के सेवा की लहर फैलाओ। समझा क्या करना है? क्या करना है? हम्म, अने एक आत्मा को निमित्त बनाओ जिससे अनेक आत्मा की आत्माओं की सेवा हो जाए। सेवा अपने अपने स्थान पर भी ऐसी आत्माओं का कार्य तो चलाते रहते हो। इसलिए अभी से गोल्डन जुबली की स्व के सेवा की और स्व के साथ अन्य विशेष आत्माओं के सेवा की लहर फैलाओ। मोहब्बत से मेहनत करो। क्या करो? मोहब्बत से मेहनत करो। स्नेह ऐसी वस्तु है जो स्नेह के वश ना वाली भी हाँ कर देते।
समय न होते भी समय निकाल देते हैं। यहाँ तो रूहानी स्नेह है तो धरणी बनाओ। हाँ, बाप दादा ने कहा धरणी बनाओ। ये नहीं सोचो कि ये धरणी तो ऐसी है, ये लोग ऐसे हैं, आप कैसे थे? ये नहीं सोचो कि धरणी ऐसे है, लोग ऐसे हैं। बाप दादा कह रहे आप कैसे थे, बदल गए ना। शुभ भावना का सदैव श्रेष्ठ फल होता है। शुभ भावना का फल सदा श्रेष्ठ होता है। अच्छा, अपने घर में आए हो, यहाँ तो बाप को भी खुशी है, लेकिन समय तो हद का है ना। जितनी संख्या उतना ही बढ़ता है ना। चीज़ न हो लेने वाले आठ हो तो क्या करेंगे, उसी विधि से करेंगे ना। पहले थोड़े थे तो बाबा एक एक से मिलते थे, वृद्धि हो गई तो बाबा ग्रुप में मिलने लगे। तो बाप दादा ने कहा समय थोड़ा है, मिलने वाले ज़्यादा हैं, तो क्या करेंगे, उसी विधि से करेंगे ना। बाप दादा को भी विधि प्रमाण चलना ही पड़ता है। बाप दादा ऐसे तो नहीं कह सकते कि इतने क्यों आए हो। बाप दादा कहेंगे भले आओ। बाबा विधि चेंज कर सकते हैं मगर वृद्धि को नहीं रोक सकते। भले आए, स्वागत है, लेकिन समय प्रमाण प्रमाण विधि बनानी पड़ती है। हाँ, अव्यक्त समय में समय की सीमा नहीं है। वतन में जाकर बाप दादा से कभी भी मिलो, कितना भी समय मिलो, अव्यक्त वतन में समय की सीमा नहीं। महाराष्ट्र भी कमाल करके दिखाएगा। कोई ऐसी महान आत्मा को निमित्त बना के दिखावे तब कहेंगे महाराष्ट्र। किसी महान आत्मा को बाबा की सेवा के निमित्त बन के दिखावे तब कहे महाराष्ट्र। दिल्ली तो निमित्त है ही, ऐसे नहीं अभी कॉन्फ्रेंस तो बहुत कर ली, अब जितना होगा नहीं, हर वर्ष आगे बढ़ना है। ऐसे नहीं सेवा तो बहुत कर ली, बहुत भाषण किया, बहुत कॉन्फ्रेंस कर ली, अब तो सेवा बंद होने वाली है। बाबा बाप दादा ने कहा नहीं, हर वर्ष आगे बढ़ना है। अभी तो अनेक आत्माएं हैं जिन्हों को निमित्त बना सकते हैं। दिल्ली वालों को भी विशेष निमित्त बनना है। राजस्थान क्या करेगा? राजस्थान सदा ही हर कार्य में नंबर वन होना है, इसलिए राजस्थान में नंबर वन हेडक्वार्टर हेड हेडक्वार्टर है।
चाहे क्वालिटी में चाहे क्वांटिटी में, क्वांटिटी में दोनों में नंबर वन होना है। डबल विदेशी भी नवीनता दिखाएंगे। हर एक देश में इस खुशखबरी की लहर फैल जाए तो सब आपको बहुत दिल से आशीर्वाद देंगे। क्या करना है? महाराष्ट्र वालों को किसी विशेष आत्मा को निमित्त बनाना है। दिल्ली को भी, दिल्ली तो निमित्त है ही है, फिर आ, राजस्थान को क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों में नंबर वन बनना है और विदेश वालों को खुशखबरी की लहर फैलानी है। आप लोग बहुत भयभीत हैं ना, ऐसी आत्माओं को रूहानी खुशी की लहर हो जो समझे कि ये फरिश्ता बन शुभ संदेश देने के लिए निमित्त बनी हुई है। समझा? अब देखेंगे कौन सा जोन नवीनता करता है, संख्या लाती है, लाते हैं या क्वालिटी लाते हैं। फिर बाप दादा रिजल्ट सुनाएंगे। नवीनता भी लाना, नवीनता के भी नंबर मिलेंगे। अच्छा, सर्व स्वराज्य विश्व राज्य के अधिकारी, सर्व स्वराज्य विश्व राज्य के अधिकारी आत्माओं को सदा बेहद की सेवा में बेहद की वृत्ति में रहने वाली श्रेष्ठ आत्माओं को दिल विशाल, सदा विशाल बुद्धि, विशाल उमंग उत्साह में रहने वाली विशेष आत्माओं को सदा स्वयं को हर सेवा के निमित्त जान निर्माण करने वाले सदा श्रेष्ठ और बाप समान सेवा के सफलता को पाने वाले ऐसे रूहानी आत्माओं को रूहानी बाप की याद प्यार और नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। कुमारियों से बाप दादा की मुलाकात। सदा कुमारी जीवन निर्दोष जीवन गाई हुई है। कुमारी जीवन सदा श्रेष्ठ गाई और पूजी जाती है। ऐसी श्रेष्ठ और पूज्य आत्मा अपने को समझती हो। सभी कुमारियां विशेष कार्य कमाल करके दिखाने वाली होना या सिर्फ पढ़ाई पढ़ने वाली हो। विश्व सेवाधारी बनेगी या हद की गुजरात की सेवा करनी है या मध्य प्रदेश की या फलाने स्थान की सेवा करनी है, ऐसे तो नहीं। विश्व कल्याणकारी बनेगी, बेहद सेवाधारी बनेगी या हद की सेवा करनी है।
एवर रेडी आत्माएं औरों को भी एवर रेडी बना देती हैं। एवर रेडी आत्माएं औरों को भी एवर रेडी बना देती। तो आप कुमारियाँ जो चाहे वह कर सकती हैं। आज की गवर्नमेंट जो कहती है वह कर नहीं पाती। ऐसे राज्य में रह कर के सेवा करनी है तो इतनी शक्तिशाली सेवा होगी तब सफलता होगी। इस ज्ञान की पढ़ाई में नंबर लिया है, लक्ष्य यही रखना है कि नंबर वन लेना ही है। सदा विशेषता यह दिखाओ कि बोलो कम, लेकिन जिसके भी सामने जाओ वह आपके जीवन से पाठ पढ़े। बोलो कम, पर जिसके भी सामने जाओ वो आपके जीवन से पाठ पढ़ ले। मुख का पाठ तो कई सुनाने वाले हैं, सुनने वाले भी हैं, लेकिन जीवन से पाठ पढ़े ये विशेषता है। आपके जीवन ही टीचर बन जाए, मुख के टीचर नहीं। मुख से बताना पड़ता है, लेकिन मुख से बताने के बाद भी अगर जीवन में नहीं होता तो मानते नहीं है। कहते सुनाने वाले बहुत हैं, इसलिए लक्ष्य रखो कि जीवन द्वारा किसी को बाप का बनाना है। लोग कहते सुनाने वाले बहुत हैं, मगर जीवन से दिखाने वाले कम हैं। बाप दादा कहते आप कुमारी अपने जीवन से उनको सुना। आजकल सुनने की रुचि भी नहीं रखते, देखना चाहते हैं। देखो रेडियो सुनने की चीज़ है, टीवी देखने की चीज़ है, तो क्या पसंद करेंगे? क्या पसंद करेंगे? टीवी। सुनने से देखना पसंद करते, तो आपके जीवन में भी देखना चाहते हैं। कैसे चलते हैं, कैसे उठते हैं, कैसे रूहानी दृष्टि रखते हैं, ऐसा लक्ष्य रखो। समझा? संगम युग पर कुमारियों का महत्व क्या है उसको तो जानती हो ना। संगम पर सबसे महान कुमारियां हैं, तो अपने को महान समझ सेवा में सहयोगी बनी हो या बनना है, क्या लक्ष्य है? डबल पार्ट बजाने का लक्ष्य है क्या? टोकरी उठाएगी, नौकरी भी करेगी और सेवा भी करेगी। तो बाप दादा ने कहा क्या नौकरी की टोकरी उठाएगी? अच्छा, वरदान है। बालक और मालिकपन की समानता द्वारा, बालक और मालिकपन की समानता द्वारा सर्व खजानों में संपन्न ब-।
जैसे बालकपन का नशा सभी में है, ऐसे बालक सो मालिक अर्थात बाप समान संपन्न स्थिति का अनुभव करो। जैसे बालकपन का नशा सभी में है कि हम बाबा के बच्चे हैं, ऐसे बालक सो मालिक अर्थात बाप समान संपन्न स्थिति का अनुभव करो। मालिकपन की विशेषता है जितना ही मालिक उतना ही विश्व सेवाधारी के संस्कार सदा इमर्ज रूप में रहे। मालिकपन का नशा और विश्व सेवाधारी का नशा समान रूप में हो, तब कहेंगे बाप समान। बाबा भी विश्व का मालिक है, फिर क्या कहते हैं, मैं तुम्हारा ओबीडियंट सर्वेंट हूँ, तुम्हारे कहने पर आया हूँ। तो मालिकपन का नशा और सेवाधारीपन का नशा समान हो, तब कहेंगे बाप समान। बालक और मालिक दोनों स्वरूप सदा ही प्रत्यक्ष कर्म में आ जाए, तब बाप समान सर्व खजानों से संपन्न स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। बालक और मालिक दोनों स्वरूप सदा ही प्रत्यक्ष कर्म में आ जाए, तब बाप समान सर्व खजानों से संपन्न स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। स्लोगन, ज्ञान के अखूट खजाने के अधिकारी बनो तो अधीनता समाप्त हो जाएगी। ज्ञान के अखूट खजाने के अधिकारी बनो तो अधीनता समाप्त हो जाएगी। सूचना, आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस तीसरा रविवार है। साढ़े साढ़े छः से साढ़े सात बजे तक सभी भाई बहनें संगठित रूप में एकत्रित हो योग अभ्यास में अनुभव करें। मैं आत्मा बीज रूप बाबा के साथ कंबाइन हूँ। मैं सर्व शक्तियों से संपन्न मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ। मुझसे सर्व शक्तियों की किरणें निकलकर चारों ओर फैल रही है। विशाल बुद्धि की निशानी। बाबा ने कहा विशाल दिल हो और विशाल वृत्ति हो, उससे खुशी की लहर फैलेगी। ओम शांति।